राजिंद्र सत्सिव निकाल जे 13 जनवरी 1906 जो अपने उपनाम छोटा रंजन के नाम से लोग पिरिया है एक बात ये गेंग्स्टर और सचपयक्ता अपरादी है जिनोंने बुंबई इस्तित एक प्रमुक अपराद सीडिकेट के वस के रूप में काम किया था बुंबई के चैबूर के पास काम आया वर्थ के लिए एक बड़ी कॉलोनी तिलाक नगर में रहते हुए रंजन से सहाका सीनिमा में सीनिमा टिकोटों के एक छोटे से कलाब आजारी के रूप में सुरुवात की पुलिस कंस्टेव पर हमला करने के आरोप में उससे जेल हुई थी जेल से रिया होने के बाद वो 1982 में बड़ा रंजन गिरोव में सामिल हो गया बड़ा रंजन की कोली मारकर हत्या के बाद छोड़ा रंजन गिरोव को संभाल लिया और दाउद इब्राइंग के लिए काम किया जो दुबाई भाग गया था परुन गवाली के दोरान रंजन 1980 में दुबाई भाग गया और अंतता 1903 में उससे अलग होने ओए सवतन तक गिरोव बनाने से पहले ताउद इब्रहें का दाइनाहाद बन गया जो अक्सर लाउद भी कमनी के साथ तक्राव करता था वह कई अपराथिक मामलों के वंची थे जिसमें जबरान वसूली हत्या तसकरी और मदग पदातों की तसकरी सामिले वह सत्तर के मामलों में और कई हत्या के पयासों के मामलों में भी वंची थे ऐसा कहा जाता है कि रंजन सहीदी कीडा मंडल नामक एक समाजिक संगाठन को वित्तपो सुईत करता है जो तिलक नगर में गनत उस्सव का आयोजन करता है जो राजन गुव आधार है रंजन की पत्नी और दो बेटिया तिलक नगर में रहती है रंजन को 25 अक्टूमब 2015 को इंडियनेशने पूलीस ने बाली में गिरपतर किया था रंजन को 27 साल की फरारी के बाद 6 नवंबर 2015 को बाली से भारत पत्यपित किया गया था और वत्मान में वह हिलसात में चले रहे मामलोग की सुनवाई का इंतजार कर रहा है दो मई 2018 को उन्हें पत्रकार की हत्या कर दोसी थराया गया और और जीवन कारावास की सजा दी गई चोटा रेंजन का जनम बमब़े के चैबुन के तीलक नगर इलाके में एक परिवार में हुआ था उन्होंने अपने सुरुवाति दिनों में सीनेमा टिकट विक्यता के रूप में काम किया उन्होंने अपने अपरादी करिये की शुरुआ चेबुन में छोटे मोटे अपराद करके की उनके गुरु बड़ा रंजन उन्हें 1980 के धस्तक में सहार का सीनेमा असोक थीटर में सीनेमा टिकोटों की काला बजारी से परिचित कराया उनके गुरु हैदराबाद के बड़े रंजन यादगीरी थे जिनके अधिन उन्होंने यह अपर के गूर सीखे एक बाद जब बड़ा रंजन मर गया तो निकल जी के रंगददीपर और छोटा रंजन की उपाती मिली थोड़े समय के लिए दावत इब्राइम रंजन और अनुन गवाली के एक साथ काम किया फिर गवाली के बड़े भाई पाप गवाली की ड्रग डील को लेकर हत्या कर दी गई और दरार पड़ गई अन गए उनकी पत्नी के अलावा उनका परिवार अभी भी यहां है वा कभी वापस नहीं लोटा 1903 के बंबे बंब विश्वर्ट के बाद इब्राइम और रंजन के बीच मदबेद हो गए इसी खबर की अनुसार इब्राइम ने नेटवर्ट के बारे में रिसर्ज एन एनलेसिस इंग वीक को जानकाई दी थी इब्राइम रंजन पाटी खतम हो चुकी थी और इसका खराब अन्त रंजन पाटी खतम हो चुकी थी उस्टेलाई पुलिस की सुचना पर करवाई करते हुए इंडोनेस ने अधिकारियों ने रहीवार को रंजन को सीडिनी से वाली पहुचते हुए हिसात में ले लिया केंद्रिया चांच वीरो के नीदेसक अनील सिना ने किरप्ताई के फुष्टी करते हुए कहा इंटरपॉल के मद्यम से किये गए सीवी आई के अनुरत पर बली पुलिस के छोटा रंजर को खिरप्ता कर लिया बटवारी के बाद उसने अपना अलग गैंग बना लिया बटवारी के बाद से रंजर और दावुद के गुंडों के विज खुनिंग गोली वारी खबरे आम है 1994 में रंजर ने दावुद की पसंदिता नरको आतंगवादी फिल्लु खान और परबखियार एमत खान को रैंकों को एक होटल में के कमरे में फुर्स लाया जहां उसके सबसे करीबी सही होगी और साथी मंगेस मांगया पवारदारा दोखा दिये जाने के बाद मौत के काट उतार दिया गया फिल्लु और मग्या दोनों 1903 में विस्पोर्ट में सामिल थे कि पुलिस ने 15 माज 1903 को विस्पोर्ट में उनकी संपलिता का आरोप लगाते हुए मामला दर्च किया था अब तक रंजन के बंधूक धारियों ने धमकेक वा आरोप की 10 लोगों को गोली से भून दिया था सितम वो दो जा में दावुत ने बैंकों में रंजन का पता लगाने के लिए बुम्बई इस्तित होटल यवस्थाई विनोत और आय मिस्टरा के साथ अपने सबंधू का इस्तमाल किया दावुत के सहियों की छोटा सकिन ने तब इस हमले का नेत्व किया खुद को पिजा डिलेवरी मेन बताकर उन्होंने रंजन के भरोसे मन हिट मेन रोईत वर्मा और उनकी पतनी को गोली मार दी हाला कि रंजन को मानने का उनका आदस से विफर रहा रंजन होटल की छहत और आग से बचकर भाग गया फिर वो एक अस्पताल में ठीक हो गया और पकड से बचने के लिए भाग गया दाउत इब्राहिम ने रेड एफिंग कॉम्प को टेलीपोन पर हमले की पुष्टी करते हुआ कि रंजन ने पहली मंजिल के कमरे की खिड़की से कुद कर भागने की कुशिस की जहां उस पर हमला किया गया था कि गिरने से उनकी कमर टूर गई और उन्हें अस्पता ले जाया गया हत्या का यह असपसर प्रयास दाउत के लिए महगा सावित हुआ रंजन के सयोगी ने दोजा एक में बुंबई विनोत का पता लगाया और गोली मार कर हत्या कर दी साथी दाउत ने एक अन्य सयोगी सुनिल सोनस की भी हत्या कर दी विनोत और सुनिल दोनों ने दाउत से सयोगियों का रंजन ठिकाने की जानकाई दी थी आलगी विनोत और सुनिल सोनस की हत्या होसे लीक अमने पर कोई खास असर नहीं पड़ा लेकिन 19 जन्वरी 2003 को रंजन के सयोगियों ने दुबाई के इंडिया क्लब में दाउत के मुख्या वित प्रभातक में मौनी लॉंडरिंग एजन सहरत की गोली मार का हत्या कर दी यह निलला जा हत्या दाउत और रंजन से 27 परिवतन का प्रतिक थी फ्रांसी ना केवल सावाजनेक इस्तान पर दी गई बलकि उस इस्तान पर दी गई जहां जिसे दाउत अपना फिच्वाडा समत्ता था खुप्या रिपोर्ट से पता चला कि सरत की मौत डीकमनी के लिए एक करारा जटका था क्यूंकि सरत धारा प्रभावित अपरादी सीडीकेट संचलन की अधिकन स्वितिय और मौत्रिक जनकारी दाउत दारा कभी पूरी तरा से पूर्ण प्राप्त नहीं हो गई थी रंजन की साधी सुजाता निकला जिसे हुई दमपती की तीन बेटिया है अंकिता निकलेजा निकलेजा और कुछी निकलेजा उनके छोटे भाई दिपक निकलेजा संसर रामदाग अटपाले की रिपोब्लिकन पार्टी ओप इंडिया से जुड़े है रंजन के दोस्त और सकामी नाना काकर बुलाते थे उनके समुक और नाना कमनी के नाम से भी जाना जाता था दोजा दोग की वॉलिविट फिलम कमनी में अपनी हिन अभीनेता विवोक ओबर धारा निपाय गया किरदा चंदू था जो वास्तर जीवन के दावत इबरांग गीरों के साथ छोटा रंजन जिसा दिखता था इसके अलाव 1909 में संजय दर अभीनित फिलम वास्तर दर रियल्टी रंजन के चीवन पर आधारी थी OTT सुखला बंबई मेरी जान में भी छोटा रंजन की भूमी का पकादिसित की गई है 25 अक्टूंबर 2015 को रंजन को इंडोनेशना की वली में पकल लिया गया चाहां भात्ती अधिकारियों ने उसे वापस भारत बेचने के लिए इंटर पॉल्फ में संपक किया यह गिरपताई उस्टेरे पुलिस की एक गुप्त सुचना के कायर होई जिसमें कहा गया था कि रंजन ने मोहन कुमा नाम के भात के पासपूर्ट के साथ वली की यात्रा के थी सीवी आई सुत्रों के अनुशार अंडवरट डोन हवाई अड़े पर एक कतार में खड़ा था जब अवजन अधिकारियों ने उसे एक तरह हटने से और अपना नाम बताने के लिए कहा इस पर गैंक्स्टर ने पहले अपना मुल नाम राजिंदर सदसीव निकलेजे बताया और फिर तुरंग खुद को सही करते हुए कहा मौन कुमा जो उसके पासपोर्ट पर उलखनी नाम है उससे अधिकारी सतक हो गए और उन्होंने उससे पुस्ता सुरू कर दी इसके बाद अधिकारी ने फिंगरपींट परिक्सन की मदद से पहचाना की प्रकिया सुरू की रेट कॉंडर नोटिस में दिखाया गए फिंगरपींट नमूनों के अठा बिंदों में से ग्यारा उसके नमूनों में मेल खाते है जिसमें पुष्टी होती है कि वह राजिंदर सदसीव निकले जाही है जरंजन को 6 नवंबर 2015 को भारत परियापित किया गया था और वह वत्मान में तिहार जेल में है लगबख 70 मामलों के मुकदमे की पतिक्सा कर रहे है